हाय एवरीवन, जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं गाड़ियों के ऊपर टैक्सेशन, subsidies और अदर बेनिफिट्स की एक सीरीज़ चला रहा हूँ, तो मुझे लगा कि क्यों ना मैं एक वीडियो बनाऊँ जिसके अंदर मैं कार के ऊपर import duties और कस्टम ड्यूटीज़ एग्जॉस्टिवली कवर करूँ, ताकि धीरे धीरे जैसे सीरीज़ कंप्लीट हो तो डोमेस्टिक taxes एंड subsidies के अलावा बाहर से इंपोर्टेड कार्स के ऊपर जो ड्यूटीज़ लगती हैं उनका भी कंप्लीट आइडिया हो जाए। तो गाड़ी की import duties अगर मैं डायरेक्टली समझा दूं कि इस पर इतना परसेंट है उस पर इतना है, तो थोड़ा कन्फ्यूजन हो सकता है। इसलिए मैं थोड़ा सा चीज़ों को सिंप्लीफाई करने के लिए पहले क्लासिफिकेशन बताता हूँ आपको कि कार जब इंपोर्ट होती हैं तो उन्हें दो कैटेगरीज में रखा जाता है, C B U, C K D. C B U का फुल फॉर्म है कंप्लीटली बिल्ट यूनिट, यानी कि बाहर विदेश के अंदर शोरूम में से कार उठाई एंड सीधा india एज इट इज ले आए, जैसे कि Ferrari, Lamborghini, Rolls Royce, Bentley, ये जितनी भी गाड़ियां हैं। दूसरा होता है C K D, completely knocked down unit, यानी कि गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स बाहर से आते हैं, उनको यहाँ पे असेंबल करके कार बनाई जाती है और फिर वो कार मार्केट में बिकती है, जैसे कि Mercedes S class, B M W seven series, Range Rover Velar etcetera. तो बेसिक प्रेमाइस ये है कि सी बी यू के ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्सेशन होती है, सी के डीज़ पे कम टैक्सेशन होती है। इसका रैशनल क्या है? देखो, सी बी यू के अंदर गाड़ी सीधा सीधा जब india में आती है तो बाहर की कंपनी को फ़ायदा होता है और बाहर का जो देश है जो export duty लगा रहा है उस कार के ऊपर उसको फ़ायदा हो रहा है। india को कुछ नहीं मिल रहा, ना ही कोई एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो रही है, ना ही वो कंपनी india की इकोनॉमी के अंदर ऐसा कुछ पार्टिसिपेट कर रही है। So to compensate for that and to induce the customers कि आप इंडियन मेड गाड़ी लो, सी बी यूज़ के ऊपर ज़्यादा टैक्सेशन लगता है, सी के डीज़ के ऊपर कम टैक्सेशन लगता है, क्योंकि स्पेयर पार्ट्स अगर बाहर से आएंगे और india में असेंबली हुई तो जाहिर सी बात है कि कंपनी को यहाँ पे प्लांट खोलना पड़ेगा। प्लांट खोलने के लिए वो कोई ज़मीन खरीदेंगे या लीज पे लेंगे गवर्नमेंट से, तो गवर्नमेंट को कुछ पैसे देंगे, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होएगी, इकोनॉमिक एक्टिविटी में पार्टिसिपेशन होगा और india का Secondary सेक्टर यानी कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी डेवलप होएगा। और जो गाड़ियाँ बिल्कुल स्क्रैच से india में बनती हैं, जैसे टाटा महिंद्रा की कार्स या मारुति की व्हीकल्स, उन पे तो import duty वैसे भी ज़ीरो होंगी ऑब्वियसली, लेकिन उनका कंट्रीब्यूशन देश की ग्रोथ के अंदर मैक्सिमम होता है, क्योंकि उनका सिर्फ असेंबली प्लांट नहीं होता है कि गाड़ी असेंबल करो और बना के बेचो। गाड़ी क्योंकि कंसेप्चुलाइज india में होती है, स्क्रैच से यहाँ पे बनती है, तो उनके रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर भी यहाँ पे होते हैं। तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के साथ साथ देश के अंदर क्वाटरनरी सेक्टर की भी डेवलपमेंट होती है। तो ये तो हो गया मोटा मोटा C B U and C K D. अब सी बी यू और सी के डी के अंदर फर्दर क्लासिफिकेशंस होती हैं, passenger vehicles, four wheelers, commercial vehicles and two wheelers, जिसमें कि पैसेंजर व्हीकल्स के ऊपर मैक्सिमम import duty होती है, उसके बाद टू व्हीलर्स पे, और कॉमर्शियल व्हीकल्स के ऊपर import duty मिनिमम होती है। इसका रैशनल भी मैं बता देता हूँ। देखो, पैसेंजर व्हीकल जो हो रही है, जो सीधा सीधा बाहर से आती है, वो एक टोटली लग्जरी आइटम है, वो सिर्फ अपने शौक के लिए ली जा रही है। वैसे तो टू व्हीलर भी जो बाहर से आ रहा है वो भी लग्जरी आइटम है, बट क्योंकि टू व्हीलर थोड़ा सस्ता आइटम है, गाड़ी एक महंगा आइटम है, नॉर्मल आदमी जो कि बहुत ज़्यादा बाइक्स का शौकीन है वो फिर भी जैसे तैसे कर करा के एंट्री लेवल सुपर बाइक ले सकता है, लेकिन सुपर कार्स तो सिर्फ वही ले सकते हैं जो सुपर रिच हैं। And super bike super car से सस्ते भी आते हैं। इसलिए कार्स एंड बाइक्स के कंपैरिजन में कार्स के ऊपर import duty ज़्यादा है कि जो इतने ज़्यादा पैसे लगे गाड़ी लेने की हिम्मत रख सकता है वो टैक्स भी दे सकता है।
अब बात यह है कि जो कॉमर्शियल बसेस या ट्रक्स हैं, जो कॉमर्शियल व्हीकल्स हैं, वो तो टू व्हीलर से महंगे होते हैं, वो तो बड़े भी बहुत होते हैं, तो उनको टू व्हीलर से कम ड्यूटीज़ क्यों देनी पड़ती है? वो इसलिए क्योंकि अगर कोई कॉमर्शियल व्हीकल बाहर से आ रहा है तो वो इंडिया में कॉमर्शियल एक्टिविटी के लिए यूज़ होगा, तो वो कुछ ना कुछ इकोनॉमिक डेवलपमेंट में काम आएगा, इसलिए उसके ऊपर import duty बिल्कुल मिनिमल है। अब इसमें से कॉमर्शियल व्हीकल्स हटा देते हैं एंड टू व्हीलर्स हटा देते हैं। सीबीयू के अंदर जो फोर व्हील्ड पैसेंजर व्हीकल्स हैं, अब हम उनकी बात करते हैं, तो उसमें और थोड़ी सी सब क्लासिफिकेशन है कि जो थोड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, ज़्यादा महंगी और ज़्यादा बड़े इंजन वाली, उनके ऊपर import duty ज़्यादा है। जो थोड़ी सी सस्ती गाड़ियां हैं या फिर जिनका इंजन थोड़ा छोटा है, उन पे import duty कम है। बिकॉज वही वाला लॉजिक यहाँ पे भी अप्लाई होता है कि जो बहुत बड़ी गाड़ी और बहुत महंगी गाड़ी लेनी अफोर्ड कर सकता है वो टैक्स भी ज़्यादा दे सकता है। ये हर कंट्री में हर चीज़ के ऊपर होता है। जो लग्जरी गुड्स होते हैं उनके ऊपर टैक्सेस ज़्यादा होते हैं, जो नेसेसिटी के गुड्स होते हैं उन पर टैक्सेस कम होते हैं। जैसे इंडिया में भी अगर आप देखोगे तो खाने पीने की चीज़ों पे टैक्सेशन मिनिमम होता है, जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं उन पर थोड़ा टैक्सेशन ज़्यादा होता है, गाड़ियों के ऊपर तो मैक्सिमम टैक्सेशन होता है, और जो सिन गुड्स हैं जैसे कि टबैको, अल्कोहल, सिगरेट, इनके ऊपर तो सुपर डुपर हाई टैक्सेशन होता है। वो बात अलग है कि अल्कोहल जीएसटी में नहीं आती, उस पर स्टेट टैक्सेशन ज़्यादा होता है, लेकिन ओवरऑल मैं बता रहा हूँ कि टैक्सेशन स्ट्रक्चर सिन गुड्स का मैक्सिमम होता है एंड बेसिक चीज़ों का मिनिमल होता है, क्योंकि हर गवर्नमेंट चाहती है कि हर नागरिक को बेसिक सर्विसेज मिल जाएँ। सिमिलरली आप पीएम आवास योजना वगैरह में भी देखोगे कि जो लोअर इनकम ग्रुप्स के लिए घर बनाए जाते हैं वो काफ़ी सस्ते रखे जाते हैं। गवर्नमेंट की स्पेशल स्कीम्स चलती हैं क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि हर एक फैमिली, हर एक हाउस होल्ड एटलीस्ट एक घर अफोर्ड कर सके। अब अगर मैं सीबीयू से हटके सीकेडी की बात करूं, यानी कि कंप्लीटली नॉकडाउन यूनिट्स की, तो कंप्लीटली नॉकडाउन यूनिट्स में क्या होता है कि बाहर से पार्ट्स आ रहे हैं एंड यहाँ पे असेंबल करना पड़ रहा है, लेकिन डिग्री ऑफ असेंबली पे डिपेंड करेगा। यानी कि कोई चीज़ अगर पहले से थोड़ी सी कंप्लीट फॉर्म में है एंड यहाँ पे लाके उसको थोड़ा एक फिनिशिंग टच देना है, यानी कि यहाँ पे इंडिया में उसमें कम काम होना है, तो टैक्सेशन ज़्यादा होगा। एंड जितना ज़्यादा खुला हुआ पार्ट बाहर से आएगा और जितना ज़्यादा इंडिया में उसमें काम होएगा, जितनी ज़्यादा असेंबली वर्क इंडिया में होएगी, उतना उसमें टैक्सेशन कम होगा। सिंपल सी बात है, जितनी पकी पकाई चीज़ बाहर से आएगी ज़्यादा टैक्स, और जितना ज़्यादा रॉ फॉर्म में कोई चीज़ बाहर से आएगी और इंडिया में उसको प्रोसेस किया जाएगा उतना कम टैक्स। ये बेसिक प्रीमाइस मैंने आपको समझा दिया है। अब मैं चलता हूँ और एक एक करके रो वाइज हर कैटेगरी के ऊपर टैक्सेशन समझाता हूँ। चलते हैं सीबीयू के ऊपर। सीबीयू के अंदर अगर आप कोई नई गाड़ी नहीं, सेकेंड हैंड गाड़ी इंपोर्ट करते हो, जैसे कि बाहर कोई फेरारी चला रहा है और साल दो साल के बाद उसने फेरारी आपको बेच दी, उसके ऊपर मैक्सिमम टैक्सेशन है 125%। बेसिकली गवर्नमेंट बाहर से एक सेकेंड हैंड कार को लाना डिसइंसेंटिवाइज करती है ताकि इंडिया का यूज्ड कार मार्केट ग्रो हो सके। अब चलते हैं दूसरी कैटेगरी के ऊपर, यानी कि गाड़ी फुल्ली इंपोर्टेड है लेकिन सेकेंड हैंड नहीं, नई गाड़ी है। अब जैसा कि मैंने कहा था कि नई गाड़ी अगर आती है तो उसको देखा जाएगा कि ये कितनी महंगी और बड़ी है, ताकि उस हिसाब से उसके ऊपर import duty लगाई जा सके। अब नई गाड़ी जब बाहर से आती है तो उस पर import duty या तो 100% लगेगी या 60% लगेगी। तीन कंडीशंस बताता हूँ।
इन तीनों में से एक भी कंडीशन अगर मीट हो गई तो सीधा 100% टैक्स ब्रैकेट में जाएगी, और इन तीनों में से कोई भी कंडीशन मीट नहीं हुई तो फिर वो 60% में आएगी। तीनों कंडीशन ये हैं कि या तो कार की वैल्यू 40,000 यूएस डॉलर से ज़्यादा हो, या फिर पेट्रोल इंजन की अगर वो गाड़ी है तो 3000 सीसी से ज़्यादा बड़ा उसका इंजन हो, और अगर डीजल इंजन कार है तो 2500 सीसी से 2500 सीसी से ज़्यादा बड़ा उसका इंजन हो। इन तीनों में से कोई भी एक चीज़ अगर हुई तो 100% टैक्सेशन, और अगर ये तीनों चीज़ें मीट नहीं हुई तो 60% टैक्सेशन। अब ये फोर्टी थाउजेंड डॉलर्स जो वैल्यू है ये यूएसए का शोरूम प्राइस नहीं है, ये वो वाला प्राइस है कि जब वो इंडिया के शोर्स पे पहुंचती है। इंडिया के शोर्स पे पहुंचने के लिए गाड़ी की कॉस्ट जो होती है वो मानी जाएगी, प्लस जो उसके फ्रेट चार्जेस हैं यहाँ से वहाँ तक लाने के लिए वो गिने जाएंगे, प्लस वहाँ से यहाँ तक लाने के अंदर इंश्योरेंस भी होती है कार के ऊपर। ये इंश्योरेंस वो वाली नहीं है जो हम कार खरीदते टाइम लेते हैं कि गाड़ी का अगर एक्सीडेंट हो गया तो इंश्योरेंस कंपनी उसके पैसे दे देगी। वो इंश्योरेंस ये है कि बाई चांस शिप में आते आते गाड़ी में कोई डैमेज हो जाए, जहाज़ डूब जाए, गाड़ी डिस्ट्रॉय हो जाए, तो उसको इंश्योर करने के लिए जो इंश्योरेंस दी जाती है वो है। So basically it is the C I F value, cost, insurance and freight. अब चलते हैं टू व्हीलर्स पे। टू व्हीलर्स के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कितना भी बड़ा छोटा इंजन हो, कितनी भी महंगी हो, कितनी भी सस्ती हो, flat 50% import duty. Next, commercial vehicles, बाहर से कोई भी ट्रक या बस इंपोर्ट अगर करी जा रही है, फ्लैट 30% import duty. सारा का सारा सी बी you cover हो गया। अब चलते हैं सी के डी के ऊपर। जैसा कि मैंने कहा था कि सी के डी के अंदर टैक्सेशन कम तो है, लेकिन डिपेंड करता है कि इंडिया में कितना ज़्यादा काम होएगा उस पर। किसी भी गाड़ी की चेसी फ्रेम हटा दो तो तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें बचती हैं, engine, gear box, transmission mechanism. यानी कि सिंपल शब्दों में कहूँ तो पावर ट्रेन, क्योंकि उस फ्रेम को या उस चेसी को चलाने के लिए पावर ट्रेन ही चाहिए। इंजन और गियर बॉक्स तो आपको पता ही है। ट्रांसमिशन मैकेनिज्म के अंदर प्रोपेलर शाफ्ट हो गई, एक्सल हो गई, इस इस तरह की चीज़ें आती हैं। तो ये जो तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, अगर इन तीनों में से कोई भी एक चीज़ चेसी के ऊपर या बॉडी असेंबली के ऊपर माउंटेड है या इंस्टॉल्ड है, वो सी के डी की डेफिनेशन में नहीं काउंट होएगी। सो बेसिकली कार कंपनी ये नहीं कह सकती कि जी कंप्लीटली बिल्ट यूनिट तो नहीं है, लेकिन हम चेसी लेके आ रहे हैं जिसमें सिर्फ इंजन है, गियर बॉक्स और पावर ट्रेन हम बाद में ले आएंगे एंड यहाँ पे आके इंस्टॉल कर देंगे, वो सी के डी में काउंट नहीं होगी। अगर इंजन, पावर ट्रेन और ट्रांसमिशन तीनों की तीनों पहले से ही असेंबल्ड हैं, तैयार हैं, लेकिन वो चेसी पे माउंटेड नहीं है, तो वो सी के डी माना जाएगा। और उस सिचुएशन में गाड़ियों पे इंपोर्ट ड्यूटीज होंगी 30%, टू व्हीलर्स पे 25% और कॉमर्शियल व्हीकल्स पे भी 25%। लेकिन अगर इंजन, गियर बॉक्स और ट्रांसमिशन मैकेनिज्म तीनों ही पहले से असेंबल्ड नहीं है, प्री असेंबल्ड कंडीशन में नहीं है, यानी कि उनके भी स्पेयर पार्ट्स आएंगे एंड यहीं पे इंजन बनेगा, यहीं पे ट्रांसमिशन असेंबल होएगा, यहीं पे पावर ट्रेन बनेगी, यहीं पे गियर बॉक्स बनाया जाएगा और फिर उन तीनों को बॉडी पे फ्रेम पे लगाया जाएगा, तो उस केस में मिनिमम import ड्यूटीज लगेंगी। और चाहे फोर व्हीलर हो, टू व्हीलर हो या कॉमर्शियल व्हीकल हो, flat 15 percent import duty. So इस तरह से import duties हमारे देश में 125 परसेंट से लेके 15 परसेंट तक वेरी करती हैं। और इसीलिए कंपनीज जब भी पहली बार इंडिया में पैर रखती हैं और उन्हें इंडियन मार्केट कंडीशंस को टेस्ट करना होता है, कस्टमर्स के सेंटिमेंट्स को और टेस्ट को देखना होता है कि वो उस ब्रांड की कार्स को कितना एक्सेप्ट कर रहे हैं, तब तक कंपनीज अपनी गाड़ियों को as a C B U unit लेके आती है। और जब उसकी सेल्स बढ़ती है, डिमांड बढ़ती है, गाड़ियों के वेटिंग पीरियड बढ़ते हैं, जब कार कंपनी को लगता है कि हाँ लोगों के मन में इस कार की एक्सेप्टेबिलिटी आ चुकी है, तब वो हिम्मत करके पैसे इन्वेस्ट करके यहाँ ज़मीन लेते हैं, प्लांट खड़ा करते हैं, असेंबली शुरू करते हैं, लोगों को हायर करते हैं और तब जाके वो सी के डी रूट लेके आते हैं। एस्टन मार्टिन, फेरारी, लैम्बोर्गिनी, इनकी इतनी कम गाड़ियाँ बिकती हैं, इसलिए ये सी बी यू यूनिट से आती हैं। वेराज मर्सिडीज़ की गाड़ियाँ या बी एम डब्ल्यू की जो कार्स हैं उनकी काफ़ी ज़्यादा सेल्स हैं एंड जितनी उनकी इन्वेस्टमेंट होती है उतना वो पैसा एक प्रोजेक्टेड अमाउंट ऑफ टाइम में रिकवर कर सकते हैं अपनी सेल्स के थ्रू, इसलिए वो सी के डी के रूट से अपनी कार्स बेचते हैं। लेकिन वो भी सिलेक्टिव मॉडल्स के ऊपर सी के डी अप्लाई करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मर्सिडीज़ बेंज की जो सबसे फेमस गैंगस्टर माफिया कार है, Mercedes Benz G sixty three A M G, the iconic S U V, वो एज अ सी के डी नहीं आती, वो एज सी बी यू आती है क्योंकि उसकी इतनी सेल्स नहीं है। लेकिन ई क्लास हो गई, एस क्लास हो गई, सेवन सीरीज़ हो गई, एक्स फाइव हो गई, इनकी काफ़ी डिमांड है, काफ़ी सेल्स हैं और ये थोड़ी प्रैक्टिकल व्हीकल्स हैं। तो ऐसी कार्स को सी के डी लाया जाता है। जैसे जैसे डिमांड्स बढ़ती रहती हैं कार्स की, वैसे वैसे और मॉडल्स को सी के डी के तौर पे लाया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल मर्सिडीज़ का जो परफॉर्मेंस डिवीजन है ए एम जी, ए एम जी की सारी गाड़ियाँ सी बी यू थी, बट जैसे जैसे ए एम जी की भी एक्सेप्टेंस बढ़ती जा रही है, मर्सिडीज़ इज़ प्लानिंग कि कुछ एंट्री लेवल AMG मॉडल्स को भी सी के डी रूट के थ्रू लाया जा सके। एंड मर्सिडीज़ बेंज मेबैक जो है उसका जो लोअर वेरिएंट है वो भी इंडिया में ही असेंबल होता है, बिकॉज मेबैक की भी सेल्स अच्छी खासी है। बाकी अगर आपको ये देखना हो कि गाड़ियों के ऊपर इंपोर्ट होने के बाद कितनी जीएसटी लगती है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और इस वीडियो के अंदर आपको एक काफ़ी अच्छी केस स्टडी एलॉन मस्क और टेस्ला की भी नजर आएगी, जिससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि टेस्ला इंडिया में आने से क्यों मना कर गया। इसके अलावा अगर आप टैक्सेशन एंड subsidies को अच्छे से समझना चाहते हैं तो आप इस प्लेलिस्ट पे क्लिक कर सकते हैं। इसमें मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारी वीडियोस डाली हैं एंड मैं धीरे धीरे इसके अंदर और एडिशन करता रहूँगा और कोशिश करूँगा कि आने वाले कुछ टाइम के अंदर ये सब्जेक्ट एग्जॉस्टिवली कवर हो जाए। आज के लिए सिर्फ इतना ही, बाय।